आज हम इस वीडियो में जानेंगे Neutrophils के बारे में। ये एक तरह का वाइट ब्लड सेल होता है जो मदद करता है इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। ये एक तरह का ल्यूकोसाइट होता है। Neutrophils के दो से पाँच लोब्स होते हैं न्यूक्लियस के अंदर। न्यूट्रोफिल इन्वॉल्व रहता है इन्नेट इम्यूनिटी में। न्यूट्रोफिल का लाइफ स्पैन पाँच से नब्बे घंटे तक का होता है। इसका डायमीटर 8.85 म्यूमीटर होता है। ये स्टेन्ड होता है नेचुरल पिंक कलर से। आइए जानते हैं Neutropenia किसे कहते हैं। Neutrophils की कम काउंट को Neutropenia कहते हैं। आइए जानते हैं सिम्टम्स ऑफ Neutropenia. फीवर की वजह से और स्किन इन्फेक्शन की वजह से, मसूड़ों में सूजन की वजह से। आइए जानते हैं Neutrophilia क्या होता है। Neutrophils के लेवल को बढ़ जाने को Neutrophilia कहते हैं। आइए जानते हैं सिम्टम्स ऑफ Neutrophilia. कमज़ोरी महसूस होना, किसी इन्फेक्शन का बार बार होना, जॉइंट्स में पेन होना। आइए जानते हैं फंक्शन ऑफ Neutrophils क्या होता है। ये मुख्य तौर पर पैथोजेंस को नष्ट कर देता है फैगोसाइटोसिस की मदद से। आइए जानते हैं नॉर्मल रेंज क्या होता है Neutrophils का। 40 से 75 percent of total white blood cells. आइए जानते हैं इस टेस्ट का नमूना किस ट्यूब में लिया जाता है।
कलेक्ट करें दो से तीन M L blood E D T A tube में। टेस्ट को परफॉर्म करें हेमाटोलॉजी एनालाइज़र पे और सीबीसी एनालाइज़र पर। आइए जानते हैं Neutrophils का लेवल कब बढ़ जाता है ब्लड के अंदर। इन्फेक्शन की वजह से, प्रेगनेंसी की वजह से, ल्यूकीमिया की वजह से, थायरोडाइटिस की वजह से, स्ट्रेस की वजह से। आइए जानते हैं Neutrophils का लेवल कब कम हो जाता है ब्लड के अंदर। ट्यूबरक्लोसिस की वजह से, बोन मैरो में डिसऑर्डर की वजह से, हेपेटाइटिस की वजह से, सेप्सिस इन्फेक्शन की वजह से, बी ट्वेल्व की कमी की वजह से। Thanks for watching.